नहीं दी है कि आप इसको द्विघाती सूत्र से हल कीजिए, ऐसा यहाँ पर कुछ नहीं कहा है। मूलों का अस्तित्व है या नहीं, ऐसा यहाँ पर कुछ भी नहीं कहा है। तो ऐसी कंडीशन में आप इसको द्विघात समीकरण के बजाय गुणनखंड विधि से भी कर सकते हैं। ओके, तो अतः मूल क्या आ जाएँगे हमारे पास यहाँ पर टू व वन है। ठीक, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, देखिए तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु का व्युत्क्रम और अब से पाँच वर्ष पश्चात आयु के व्युत्क्रम का योग वन अपॉन थ्री है, उसकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन में आपसे कह रहा है तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु का व्युत्क्रम अब से पाँच वर्ष पश्चात आयु के व्युत्क्रम का योग का वन अपॉन थ्री है, तो उसकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। बेटा हमें यहाँ पर रहमान की वर्तमान आयु मालूम ही नहीं है, ठीक, तो तीन वर्ष पूर्व पहले की कहाँ से मालूम होगी? तो ऐसे कंडीशन में हम सबसे पहले उसकी जो प्रेजेंट एज है, it mean जो उसकी वर्तमान आयु है उसको मानेंगे। तो वर्तमान आयु हमारे पास क्या हो गई है, एक्स। ठीक है, तो आप यहाँ पर लिखेंगे माना, क्वेश्चन समझ में आया होगा ना, माना रहमान की वर्तमान आयु, वर्तमान आयु हमने क्या मान ली बेटा, एक्स। तीन वर्ष पूर्व कह रहा है, तो पूर्व के लिए हमेशा याद रखना, जैसे अभी आपकी प्रेजेंट एज अगर फिफ्टीन ईयर है तो थ्री वर्ष पहले, यानी कि थ्री वर्ष आपका जो है पहले के लिए हमेशा क्या किया जाता है, माइनस किया जाता है। मैं आप लोगों को बार बार बताती हूँ। तो उसी प्रकार रहमान की अगर वर्तमान यानी कि उसकी प्रेजेंट एज अगर मालूम है तो उसकी वर्तमान यानी कि पहले की आयु कितनी हो जाएगी, जितने वर्ष पूर्व कहेगा उसको वर्तमान में से क्या कर देते हैं, माइनस कर देते हैं। तो इस प्रकार तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु कितनी हो जाएगी, बराबर एक्स माइनस थ्री। ठीक है, अब उसके बाद आपसे उसने कंडीशन दी है कि दूसरी कंडीशन दे रखी है, अब से पाँच वर्ष पश्चात, अब से पाँच वर्ष पश्चात कह रहा है, तो पाँच वर्ष पश्चात के लिए जितने वर्ष पश्चात कहता है उसको उतने में क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे अब से पाँच वर्ष पश्चात, पाँच वर्ष पश्चात रहमान की आयु कितनी हो जाएगी, बढ़ जाएगी कम हो जाएगी, कोई नहीं बोल रहे हैं बढ़ जाएगी, यानी कि कितनी हो जाएगी, प्रेजेंट वाली एज में जितने वर्ष पश्चात कह रहा है उसको उसमें ऐड कर देते हैं। ठीक है, तो इतने वर्ष हो जाएगी। अब उसने आपको क्वेश्चन में कंडीशन दी है तो आप वहाँ पर लिखेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन।